वो कारीगरी हजारों हजारों साल पहले ये मूर्ति कला है।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।
ना ये सरकार मेरी है, ना रौब मेरा है, मुझे सिर्फ इस बात का गर्व है कि मैं इस वतन का हूँ और ये वतन मेरा है। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Saugandh TV पर और मैं हूँ दीपा शर्मा। आजकल पत्थर की मूर्तियाँ हर जगह देखने मिलती है, चाहे आप किसी होटल में चले जाएं या किसी के घर या किसी विद्यालय में ही क्यों ना चले जाएं, आपको पत्थर की मूर्तियाँ ज़रूर देखने मिलेगी। पर क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा किस जगह की मूर्तियाँ प्रसिद्ध है या किस जगह पे पत्थर की मूर्तियाँ सबसे ज़्यादा मात्रा में बनाई जाती है? जी हाँ, आज आपको इस बात से वाकिफ कराते हैं कि ओडिशा राज्य में सबसे ज़्यादा मात्रा में पत्थर की मूर्तियाँ बनाई जाती हैं और ये पत्थर की मूर्तियाँ सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि विदेश में भी बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। ओडिशा में ये मूर्तियाँ हजारों हजारों साल से बनाई जा रही हैं और आज भी ये मूर्तियाँ बड़ी पैमाने में बनाई जाती है। आज हम आ गए हैं पद्मा विभूषण श्री सुदर्शन साहू जी के पास। चलिए जानते हैं उनके हाथों की कारीगरी इन सुंदर सुंदर मूर्तियों के बारे में। नमस्कार सर।
जय जगन्नाथ।
सर, आप कितने सालों से ये मूर्तियाँ बना रहे हैं?
हम ओडिशा का कारीगर लोग जो है वो कारीगरी हजारों हजारों साल पहले ये मूर्ति कला है। आप कोणार्क मंदिर देखा होगा, Puri मंदिर देखा होगा, लिंगराज मंदिर देखा होगा, सौ सौ हजार हजार मंदिर यहाँ Bhubaneswar में है। और जो स्थापत्य बोलते हैं कला को, पत्थर का मूर्ति स्थापत्य और चित्रकला भी होता है, वस्त्र भी यहाँ ओडिशा में होता है, बहुत चीज़ होता है। परंतु स्थापत्य कला के अंदर में जो पत्थर का मूर्ति है ये अनोखी है, इसमें करेक्शन नहीं होता है। एक बार बिगड़ गया तो दोबारा उनको सुधार नहीं सकता। सब कला में सुधार होता है, पत्थर कला में सुधार नहीं होता। तो ये जो कारीगरी, मैं Puri में जन्म हुआ हूँ, मेरे नाम सुदर्शन साहू है। Puri जगन्नाथ मंदिर का जो कारीगर लोग है वो मेरा मोहल्ला में रहते थे, तो मैं उनके पास में उनका बच्चों के साथ पढ़ाई भी करता था और थोड़ा-थोड़ा मूर्ति कला में भी हाथ लगाता था। तो आठ साल नौ साल पहले मेरे पिताजी मर गया, उम्र था मेरा, तो मैं मूर्ति कला में पूरा आ गया। तो मूर्ति कला सीखने के समय में परिवार चलने के लिए पिताजी जाने के बाद कोई साधन नहीं था, तो कुछ मजदूरी करता था, कुछ आदमी का हेल्प करता था, कुछ इधर जाके साइन बोर्ड लिखता था। मेरा हॉबी था चित्रकला, अच्छा से डिजाइन करना है। तो इसीलिए मैं आपको जो बताऊंगा, मेरा जीवन का जो कला कारीगरी है, अभी मेरा उम्र है 84, मैं आठ साल, साढ़े आठ साल से कला को अपना जीवन में लिया। अभी जो कारीगरी मैं बनाता हूँ, ज़्यादातर मैं डिजाइन देता हूँ, थोड़ा बहुत घंटा, दो घंटा, तीन घंटा करेक्शन करता हूँ। मेरे परिवार भी ये कला में एकदम संश्लिष्ट है, जो कि उसको आगे करने के लिए। और मेरे पास जो शिष्य लोग है उसमें अच्छा अच्छा कारीगर मेरे पास रह गया। उनको जाने से बाहर ज़्यादा पैसा मिलेगा तो भी वो लोग नहीं जाता है, क्योंकि कला का साधन ऐसा है। अभी मैं मैं कुछ सीखना चाहता हूँ, दूसरा काम देखता हूँ मंदिर में तो वो कारीगरी किया नहीं तो उनको कोशिश करता हूँ करने के लिए। कला अमर है, उद्यम हमारा। तो कारीगरी का जीवन जो होता है मेरा, इतना उम्र से मैं दुनिया का बहुत जगह में काम किया, बहुत शाबाशी भी मिला है, परंतु कुछ कमी है, क्योंकि ये कमर्शियल दृष्टि से हम देखेंगे तो कला में निपुणता आना बहुत असंभव है। अभी भारत का राम मंदिर बनता है अयोध्या में। चार दिन पहले मेरे को उधर कमेटी के तरफ राम जन्मभूमि न्यास जो उनका कमेटी लोग बुलाया, तो मैं गया था। भारत का अलग अलग जगह से कारीगर लोग आया था। सब लोग हमारा बात सुन के कारीगरी के बारे में वो सरेंडर किया कि साहू जी जो बोलेंगे वही होगा। अभी हम एक बात बोल के आया, पहले अयोध्या नगरी में कोई कारीगर होगा तो उनको काम दिया जाए, नहीं तो भारतवर्ष का सब जगह से नमूना चित्र नहीं, स्थापत्य कला छोटा सा भेजे। बालक बालक राम, राम लाला पाँच वर्ष सात वर्ष उम्र का मूर्ति बना के भेजे, उनको कमेटी सिलेक्शन करे। कमेटी मेरा मूर्ति सिलेक्शन करेंगे तो मैं उनका सैंपल बना दूंगा। पहले अयोध्या में जो कारीगर उसको बना सकता तो ठीक है, नहीं तो मैं उड़ीसा में बना के लगाऊंगा। तो डन हो गया, सबका मंजूर हो गया। पहले मार्बल में बनाने का था, बहुत का बात होता था, ये बनाता था, परंतु मेरे बात को मान लिया। मतलब उड़ीसा नहीं भारत में जो अभी राम जन्मभूमि में जो नया मंदिर बनता है, ये विशाल मंदिर है। पचास हजार करोड़ों से ज़्यादा खर्चा का मंदिर में जो मूर्ति बैठेगा, ऐसा अनोखी मूर्ति होना चाहिए कि जो इतिहास लिखेगा। तो मैं क्यों करूंगा उसको? हाँ, भगवान जगन्नाथ जी का इच्छा हो उड़ीसा का कारीगर बनाएंगे तब मैं बनाऊंगा। ये मेरा जो जीवन का एक अमूल्य चीज होगा, परंतु वो संभव कि नहीं ये ईश्वर का हाथ में है। कारीगर सब में कोशिश जारी रखता है, गलती तो होता है, परंतु पेट के लिए, परिवार के लिए गलत को छुपा करके हम लोग मूर्ति को बिक्री कर देते हैं। परंतु राम मंदिर का जो रामलाला होगा उसमें कोई गलती नहीं होना चाहिए। इसमें जो मेरे से विशारद आदमी लोग है, मूर्ति बनने का समय वो लोग देखेंगे, कोई कमी हो तो फिर दूसरा मूर्ति बनेगा। तो ये कारीगर जीवन में जो कारीगरी है ना, इसका अंत नहीं है। समुद्र कितना दूर देख सकते हैं, आसमान कितना दूर देख सकते हैं, कला ऐसा चीज है। जय जगन्नाथ।
तो जैसे कि सर ने बताया कि आप लोग पत्थर लेके आते हैं मूर्ति की कारीगरी के लिए, तो क्या आप इन पत्थरों के बारे में कुछ बता सकते हैं? आप कहाँ से लाते हैं, कैसे इन्हें कहाँ से, मतलब कैसे पता चलता है कि यही पत्थर सबसे अच्छे हैं मूर्ति बनाने के लिए?
नमस्कार, मेरा नाम प्रद्युम्न लंका है। खुर्दा से गांव है हड़पदा। यहाँ से हमारा जेजे जेजे बापा जेजे बापा जगन्नाथ मंदिर को सगड़ में दिया था पत्थर, कोणार्क मंदिर को, जगन्नाथ मंदिर को वही पत्थर दिया था। इसीलिए हमारा जेजे बापा अंते हम लोग यही काम कर रहे हैं। हमारा गांव के आदमी यही काम से बचता है।
सर आप कुछ बोलना चाहेंगे पत्थरों के बारे में?
मेरा नाम शरद कुमार त्रिपाठी है। मेरा नाम शरद कुमार त्रिपाठी है। जो हमारा जो खुर्दा जिले नौनौर पंचायत हाड़पदा गांव है, वो हमारा गांव में जो आदमी रहता है, हमारा पूर्व पुरुष वो पत्थर खादन पर निर्भर है। वो जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क मंदिर, वो भारतवर्ष सभी मंदिर को खंडलाइट पत्थर भेजा था। लेकिन उन उनके बाद हमारा हम लोग उसको उस उस व्यापार कर रहे हैं, उस पत्थर पत्थर कर हमारा परिवार प्रतिपोषण कर रहे हैं।
पे तो दो महीने हो गया काम कर रहे हैं। बस अच्छा लगता है यहाँ का ये जो सार्क फैक्ट्री काम जो है, इसलिए हम ट्रेनिंग लिया था जो सिडक है वहाँ पे ट्रेनिंग लिया था। बाकी उस कला में इंटरेस्ट हुआ, इसलिए अच्छा लगा काम करने के लिए। खुदाई तो करते हैं हमारे जो बड़ा भाई है, खुदाई करने के बाद हम जो डिज़ाइन है उसको बनाते हैं हम।
हम्म। जी। जी।
इसको सर
तो आप अभी ये किसकी मूर्ति बना रहे हैं?
ये जो नागरानी है,
जी।
मंदिर के सामने जो स्तंभ है उसके ये नागिन है, दो नागिन है।
जी।
आ, उसका मूर्ति।
आज के लिए बस इतना ही। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इन पत्थरों की मूर्तियों के बारे में जानकर कैसा लगा। और दोस्तों, हमारे चैनल को प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए और जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, हमें ज़रूर ये बताएं कि आपको इस चैनल पर कैसी कैसी खबरें सुननी हैं। देखते रहिए Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।